नमस्कार स्वागत है आप सभी का आपके पसंद्या प्रोग्राम गोड़ लग टेप्स में और मैं हूँ आपके साथ रीमा प्रसाथ दर्शकू यदि आप आर्थिक तंगी से जूच रहे हैं पैसू की कमी से आपके जीवन में भुचाल आया हुआ है तो आज आपकी ये समस्या खत्म करने के लिए हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए रोड़ पती से करोड़ पती बने का चमातकारिक टोटका इस टोटके को करने के बाद आपके जीवन से नाकेवल आर्थिक तंगी खत्म हो जाने हैं बलकि आप करोड़ों के मालिक भी पर सकते साथ ही आपको हम बताएंगे नौकरी या जॉब संबंद समस्या को दूर करने का महा तोड़का और इन उपायों को बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है जाने माने जोतर शाचारे पंडित मुकेश शास्त्री जी पंडित आपका बहुत-बहुत स्वागत जैशी किष्टा, जैमाता की, वेर गुड़ मॉर्निंग टू अल तो दर्शिकों आपकी कोई समस्या है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं हमाना नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लाश हो रहा है तो आईए कारिक्रम की शिरवाद करते हैं गुड़लक टिप करकम के सभी दश्कों के उपर भवान शीहरी का, मा लक्ष्मी का, मा बगला मुकी का, हन्मान जी महाराज का, मा गौरी का आशिरवाद और कपैदस्ट्रियों मेशा बनी रहे आप सभी का कल्यानों दोस्तों आज आपके पसंदिदा शो गुड़लक टिप्स में हम बात करेंगी, आज बने एक दुड़लप सयोग के बारे में ऐसे दुड़लप सयोग में किये जाने वाले कुछ ऐसे महा टोटकों की, जीने आज के दिन करने से बनेंगे आप करोड़ पती, मिलेगा आपको पद, पैसा, शोहरत, साथ ही जानेंगे कि ऐसा दिव्य मंत्र, जिसके जाप से आपके पढ़ने वाले जो बच्चों को है, वो मिलेगी कुम्ब करनी नींद से, उबासियों से मुक्ती, कारकम को छोड़के कहीं मत जाएगा, क्योंकि आज आपके बच्चों के लिए विशेश तोर पर वो एक पावरफुल मंत्र लेके आ रहा हूँ, आया हूँ जिससे कि उनको कुम्ब करनी नींद से मुक्ती मिल सकती है, बहुत सारी चीजे मैं आपको बताऊँगा, तो जल्दी से कागच कलम लेकर बैठ जाएए और लिखते जाएए, आईए सबसे पहले जान लेते हैं, आज बने एक दुल्लप सयोग के बारे में, दोस्तों आज मंगलवार, दिनांग 25 दिसंबर सन 2018 को, तित्या तिथी, पुष्य नक्षत्र, वैधर्ती योग, सिद्धिदा योग, सौभाग्य सुंदरी वरत, अंगारक चतुर्थी वरत, इन सब का बड़ा हिदुल्लप सयोग बन पड़ा है, आज सुबह के समें, तित्या तिथी की स्वामिनी, मा गौरी और उनके परम भक्त, हनमान जी माराज का, और संध्या समय में, भगवान शी गणेश जी का पूजन करना, वरत करना, उपाय करना सिष्ट रहेगा, चुकि सिद्धिदा योग है, आज के दिन कोई भी काम करें, उसमें सफलता मिलने की पूरी पूरी गारण्टे रह से, दूर होंगे आपके साबी कस्ट, मिलेगा आपको मन पसंद जीवन साथी, बनेंगे रोड़ पती से करोड़ पती, मिलेगी कोड का चेरी से मुप्ती तो आज के दुरलत सयोग पर भगवान मा गौरी, भगवान गणीशी और भक्त अनुमान की पूजा विधी और मंद्र भी हम आपसे जाना चाहेंगे आई जानते हैं आज तित्य तित्य है, मा गौरी की तित्य है, पुष्य नक्षत रहे तो आज मा गौरी का, भगवान गणीशी का और भक्त अनुमान का अनार के रस्ते आज अभिशेक कीजेगा दशुप्चार पूजा कीजेगा, शौडशुप्चार पूजा कीजेगा गौगहत का दीपक अरपन कीजेगा केवडे से बनी धूप बत्ती का, धूप अरपन कीजेगा मा गौरी को चूनरी, शिंगार सामगरी, काजल, बिंदी, महंदी पुष्माला, फॉल धक्षिना, इत्यादी अरपन कीजेगा गणीशी माराज को भी दुरुआ अरपन कीजेगा अनवान जी महाराज को संदूर अरपन कीजेगा गुलाप के पुष्म अरपन कीजेगा कुमकुम चंदन से तिलक अरपन कीजेगा गुड के बनेवे मीठे पुओं का भोग लगाईएगा गुड के बनेवे मीठे पुओं का आज मा गौरी को, भगवान गनेश को, भक्त अनुमान को भोग लगाईएगा, आर्थी कीजेगा और पूजन के पश्याद जो भोग है, वो किसी छोटी कन्या को खिलाईएगा पूजन करते समय जो मंत्र आपको बोलना है, जब मा गौरी की अराधना कर रहे हैं तो ओम क्लीम गोरी नमाहा, एक माला इस मंत्र का जदूर जाप किजेगा वगवान गनेश की अराधना करते समय ओम श्री संसार सुकधाय नमाहा वगवान गनेश की एक माला कम से कम इस मंत्र से कीजेगा हर्मान चालीसा का साथ बार मंदिर में ही बैठके पाठ कीजेगा निश्यत तार पर आज पुष्य नक्षत और तित्य अतित्य के सयोग में, सिद्धाय योग में जो भी कारे आज आप करेंगे उसमें सफलता मिलने की 100% गारंटी रहेगी और इस बीच हम अपने कॉलर से जुड़ते हैं संजीव कुमार बहरोर से इस वक्त हमारे ज़र जुड़ें संजीव आपका स्वागत है और साथ साथ आप सवाल पूछ सकते हैं कि आपकी क्या समस्या है अधारा से तंबर नाइटीन सिक्स्टीनाइब प्रस्ट पूछी अधार एक तो मेरे ब्यापार बड़ी चक्रीफ वाली व्यापार किसीजगा करूं तुसरा एक साधी में परवलम वाली शाधी निगे पाली देखे संजीव जहां तक जो आपने डेटा बड़ बताई है 18,19,1969 जेस्टा नक्षतर का जनम है आपका जेस्टा नक्षतर गणमून लक्षतर का जनम कहलाता है पैदा होते ही 27 वे दिन इसकी पूजा आर्चना होनी चाहिए आशा करते हैं कि आपके माता पिता ने कराई ह होगी यदि नहीं कराई है तो करवाली जी दूसरा आपकी जनमकुली के अंदर शनी नीच का है और प्रॉफिट हाउस में चंदरमा भी नीच का है यू कैन बी अ गुड मैनेजर बट यू कान बी अ गुड प्रॉपराइटर आप अपने नाम से कभी भी कोई व्यपार नही करें लोहा आपको सूट नहीं करता है हार्डवेर सूट नहीं करता है कपड़े का काम आपको सूट नहीं करता है सफेज चीजों का काम आपको सूट नहीं करता है और चंदरमा की मादशा चल रहे है सन 2021 तक मेरी सला तो यह है कि आपको 2021 तक कोई अपने नाम से व्यपार नह चाहस से भगवान का अभिशेक करें निशित तर्पे फाइदा होगा और इस बीच हमारे साथ एक और कॉलर जूटे हैं विजेंद्र जार्गन से चुटे हैं विजेंद्र आप अपना सवाल पूछ सकते हैं पंडी जी हमारे साथ स्टूडियो में मौजुद हैं जी पढब बनीजे शुबाशिर वाद जी मेरा नाम दुजयन लियार आपको से चारगन चापो ना है मेरा जन्वा समय लात्री के एक परितानिश निपार तारीश सितंबर उनेस सो सत्त को है तारीश वापिस बोलें 27 सितंबर उननिस सो सत्तर 6-7 27 सेप्टेंबर 1967 23 सेप्टेंबर 23 की नाइट का है या तो 24th morning हो जाएगा जी प्रश्ट पूछी देखी विजेंदरी जहां तक आपकी जन्मकुली का सवाल है निशित तर पर आपको गुरू की मादशा चल रही है गुरू की मादशा में भी चंदरमा का अंतर अभी सप्टेंबर 2018 में खतम हुआ है और गुरू में मंगल का अंतर शुरू हुआ है नेक्स्ट येर अगस्ट 2019 में अगस्ट के महीने से पहले पहले आपकी पुने सरकारी नोकरी के योग बनते हैं बैंकिंग सेक्टर के अंदर आप जा सकते हैं और भी दूसरे जो सेक्टर्स हैं जहां गौर्मेंट का आपको चांसे मिल सकता है इसमें कोई दोराई नहीं है एक चुकि राहु आपकी जनमकुली के अंदर आपके दसम भाव में बैठा है नोकरी व्यपार के घर में अधियर राहु का काम है अर्चन लेके आना रुकावट लेके आना हर रहीवार को अगर आपके पास में कोई भैरो मन्दिर हो तो वहाँ पर दर्शन करें दाल की कचवरी दायी मरतिन चढ़ाईे अगर वहाँ पे भेराव मंदिन नहीं है तो एक बाउल के अंदर कागच का जो बाउल होता है दोना बोलते हैं उसमें कचोरी ले लिजे दाल की उसके उपर थोड़ा सा दही डाल के स्ट्रीट डॉग जो कुत्ता होता है उसके खाने के लिए डाल दीजे ऐसा 11 रविवार आपको करना anytime you can do आपके नोकरी के अंदर जो अरचने हैं वो स्वता ही खतम होगी और 2019 में आपको निशित तोर पे सरकारी नोकरी मिलने जा रही इसमें कोई दो राएगा और इस बीच एक मेल आया है और चंदर प्रकाश का जैपूर से मेल है और इनकी जनम तारीक पंडी जाप नोट कर ले 18-11-85 यानि 18-9-85 इनका जनम है और समय का ध्यान नहीं है टीचर हैंगे पेशे से इनका ट्रांसफर कब तक होगा ये इनको जानना है और मेल के जरीए हम चंदर शेखना नाम है दिखी जहां तक आपकी जनमकुली का सवाल है आपकी जनमकुली के अंदर जिस तरह की युतिया बनी में है प्रीचीज तो शनी और सूरे की युति बनी में दूसरा गुरू आपकी जनमकुली में नीच का है। यदि आप चाहते हैं कि आपका मन्चाही जगे पे टांसफर हो तो एक तो आप पूर्णिमा के वरत करने शुरू करतीजिए। पूर्णिमा का वरत कीजिए चंदरो दह होने के पश्यात में भगवान चंदर को कच्छे दूद का अर्ध प्रदान कीजिए। शुर्द देशी घी का दीपक और सफेद मिस्टान का भोग लगाए और जब दीपक लगाए तो उसकी बत्ती उस दिशा में रखिए जिस दिश योग बनेंगे वह अगले वर्ष मई जून के मईने में आपके जो अभी जो एक्जिस्टिंग जगह है वहां से स्थान परिवर्दन की योग बनेंगे और आपकी मन चाही जगह पे टांसफर हो सकता है नेमित रुप से आपकी पत्नी को बोली पित्रों के नाम का देशी घ सवाल पूछना है इन्हें पंकरज नाम है बेटे का और जनम तारीख भी सामने है 16 नॉवंबर 2007 एक बचकर 30 मिनट एक साल से बिमार है ये और इसलिए सवाल पूछना है आप सवाल पूछ सकते हैं दोपेर में डेड़ बजे इसके क्या बिमारी बताई है डाक्टरों ने इसकी पेसाब की अपी बात में होगा है देखिए ऐसा है इस बच्चे की जनम कुली में बहुत समस्या हैं समस्या क्या है एक तो इसकी जनम कुली में आयूस्तान पे जो है वो शक्र नीचका होके बैठा है साथ में ही इसकी जनम कुली के अंदर सूरे भी नीच का है और उसके साथ साथ में पेट और पेट से सम्मन्दित रोग या उसे नीचे से सम्मन्दित अंगों के रोग वहां पे शनी बैढ़ गया है और साथ में राहू इसके दिमाग के उपर बैढ़ चुका है यदि आप चाहते ही कि आपका बच्चा पूर्ण रूप से स्वस्त रहे वजन के बराबर गुड का दानगौशाला में करवाए योग्याचारे के निर्देशन में इसकी ग्रह शान्ती करवाईए अर एक तामबे का कड़ा बनवा लीजी सीधे हाथ में धारिं करवा दीजी लेकिन और उसके साथ साथ में सिर्फ तामबे के बरतन का पाणी पिलाईए एक उपाई बहुत जल्दी से बता देता हूँ समय कम रहता है बहुत सारे कॉलर रहते है एक जो अपने मोली का गटा रहता है उस मोली का गटा लेके इस बच्चे के सिर से पाउं तक पाँच लंबाई नापनी है हेट टूटो सिर से पाउं पाँच लंबाई नापके और फिर उसको बटके उसकी बत्ती बनानी है बत्ती बनाके एक मि्टी के दीपक में उस सरसो का तेल भरके उस बत्ती को जला दीजिए और उसके साมने बैठ के बजरंग बाण का पाट कीजिए मंगल वार या शनिवार यो उपाय कीजिए कम से कम पांच मंगल वार या साथ शनिवार निशित तर पर इसको हम वेंटिलेटर वाला उपाय बोलते हैं कि जब वेंटिलेटर मशीन पर कोई पेशिन्ट आ जाता है डॉक्टर मना करता है तब हम यह उपाय करवाते हैं तो आप यह उपाय करिएगा और वजन के बराबर गुड़कादान कीजिएगा सोते समय सिर्फ पूरब दिशा में करिएगा निशित तर पर मातारानी के आशिरवात से आपके बच्चे को एक नया जीवन मिलेगा हम सभी भी आपके बच्चे के लिए विशिश तर पर प्रात्ना करेंगे और उसके शताई होने की मातारानी से अर्जी लगाएगे और आएए अब जान लेते हैं वो महा तोटका जिसे करने से आप बन जाएगे रोट पती से करोड पती दोस्तों आईए आप जानते हैं आज मंगलवार के दिन गुर्णक टिप्स का महा तोटका तो आज मंगलवार को करना है आपको एक महा तोटका जिसको करने से अगर आप रोड पती है तो आपका रोड पती बन सकते हैं करना क्या है बहुत सिंपल सी चीजे हैं कागज कलम पैन लेके बैठ जाएए ऐसी चीजे बार बार नहीं बताई जाती है आज मंगलवार का दिन है अपने घर के मंदिर में मीठी सौफ जो आप खाने के काम में लेते हैं मीठी सौफ के 21 दाने कपूर की टिकिया के साथ में उसको जला दीजिए मीठी सौफ के 21 दाने कपूर की टिकिया के साथ जला दीजे आपको रोड़ पती से करोड़ पती बनने में कोई नहीं लोग सकता है और यदि आप जमीन जायदा टौपाटी से जुड़ी परिशानी को दूर करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज एक महा टोटका है आज मंगलवार को हनमान जी के मंदिर में जाकर एक गुलाब के पुष्प की माला एक नारियल साथ बूंदी के लड़ू लेके जाएगा वही बैठकर साथ बार हनमान चालिसा पढ़िएगा हर हनमान चालिसा के पाठ के साथ एक एक लड़ू हनमान जी महाराज के चर्णों में अरपन करते जाएगा अपनी मनो कामना अरपन करते जाएगा और हनमान जी के मंदिर में ही बैठकर ओम भूमी पुत्राई नमाहा, ओम भूमी पुत्राई नमाहा, ओम भूमी पुत्राई नमाहा, इस मंत्र का एक माला का जाप कीजिएगा, साथ मंगलवार ऐसा कीजिएगा, जमीन, जायदा, प्रॉपर्टी से जुड़ी हर समस्या का आपको समाधान मिलेगा, आपको निश्य इस तोर पर आपकी जितनी भी मनोकामना है वो पूर्ट होगी है। फलाल वक्तों चला है छोड़ी से ब्रेक का ब्रेक पर जाने से पहले आपको छोड़ी जाते हैं आज की पंचान के साथ। कर दितनी दोड़ी से जा देक सुंड़त आपको दॉन कर द dipsष का लाने से कर रहा है का भी तो है वोड़ी जा पोड़ी जाते हैं। भी आपक्तों और यू시 ब्रादा प्तों चाहले आपको प्रम्हालेघ्ट पितनी रवाने से आपको प्रोम्हाले reward है कि अगर थे इस वक्त हमारे साथ भरतपुर से कॉलर जोड़ी हुई है प्रीधी नाम हैंका बेटे के लिए सवाल पूछना चाहती है और बेटे का नाम दक्ष है और प्रीधी आप सवाल पूछ सकती हैं आप सीधे पंडी जैसे मुख खाते कुछ पूछे बेटा बेटे के बार में जाना है क्या जानना है इसका पविच्चे कैसा रहेगा और दिमाग होत रहता है जन्दिन जोगा देखी जहां तक आपके बच्चे की जनमकुली का सवाल है एक तो रेवती नक्षतर का जनम है गणमूल नक्षतर का जनम है पैदा होते ही 27 27 वे दिन मूल शान्ति होनी चाहिए आशा करते हैं कि आपने कराई होगी यदि नहीं कराई है तो योग्याचार के निर्देशन में रेवती नामक गणमूल लक्षतर की शान्ति करवाई है दूसरा इस बच्चे की जनमकुली में पंचम भाव में शनी मंगल की युती बनी पीचे या उस खेजड़ी के पेड़ के डंड के समक्ष्यों कि अभी बहुत चोटा बच्चा है इसको पूजा में बैठने का अधिकार नहीं है लेकिन आप माता पिता इस संकल्प के साथ में बैठके पूजा करवाईए वजन के वराबर गोड़कादान करिए बाकि सब और एक और कॉलर इस बीच हमारे साथ जुड़ है प्रकाश ब्यावर से और जन तारीख है तेरा साथ उन्निसु लगड़े प्रकाश आप सवाल पूछ सकते हैं सीड़े गिए मारे समय बताई कि नमस्कार भी नमस्ते समय बताई कि चली प्रश पूछ पूछी अपने स्वतर ही शुरू हो जाता है आपकी जनम कुली में बनावा जो पित्रदोश है ये एक मुख्य कारण बनता है आपके घर कलिश का घर के अंदर रसोई में जहां पानी का मटका भरके रखते हैं वहां पित्रों के नाम का देशी घी का दीपक निमितरूप से जलाए हर अमावस के पश्यात में कपूर की टिकिया जलाए निमितरूप से नमक के पानी का पोचा लगाए और साथ साथ में एक रोटी का उपाय आपको करना है एक रोटी रोज सुबह पहली रोटी बनवाकर उसके ओपर घी लगा के उसके चार टुकड़े कर दीजे हर टुकड़े पे इस घारी के लिए मांगने वाले के लिए करना है इस पकार इस रोटी का उपाय चालिस दिन कीजिएगा आपके घर में सुक्षान्ती रहेगी तो नौकरी या जौब समवनित समस्या को दूर करने का अब महाट टोटका हम जाने लेते हैं तो आज मैं आपको बहुत सारे स्पेशल रेमेडीज बताने जा रहा हूँ कुछ रेमेडीज मैंने आपको पहले बताई आज बड़ा ही दूर्लप सही योग बन पड़ा ही मंगलवार का दिन पुष्य नक्षत्र का दिन वैधर्ती पुर्ण्या सुभाग्य सुंद्री व्रत अंगारक चतुर्थी व्रत तो आज के दिन बंदरों के सामने बैठ कर अगर कई ऐसी जगे बिल जाए जहां भूप सारे बंदर बैठे हो तो उन बंदरों के सामने बैठ कर नो बार बजरंग बाण का पाठ की जेगा कितनी बार? नो बार हर पाठ करते समय एक मुठी गुड़ चने का प्रशाद अपने हाथ में रख कर पाठ समापत होने पर बंदरों को खिला दीचे तो नो मुठी आपको इस प्रकार बंदरों को खिलाना है इसी के साथ उसी स्तान पर बैठ कर बंदरों के सामने ही हनमान जी के विशेश मंद ओम वानराय नमाहा ओम वानराय नमाहा एक और छोटा सा उपाई आज मैं लेकर आया हूँ तो आज करें ये छोटा सा उपाय चमक जाएगी आपके किस्मत जिस प्रकार विवाहित महिलाएं अपने पती या अपने स्वामी की लंबी उम्र के लिए मांग में सिंदूर लगाती है ठीक उसी प्रकार हनमान जी महराज अपने स्वामी शीराम के लिए पूरे शरीर पर सिंदूर लगाते हैं उनकी लंबी उम्र की कामना करते हैं पूरे शरीर पर सिंदूर मैलाएं तो मांग में लगाती हैं वो पूरे शरीर पर लगाते हैं इसलिए आज मंगलवार के दिन हनमान जी महाराज के मंदिर में जाकर उन्हें सिंदूर और चमेली का तेल अरपन कीजिएगा चोला चड़ाईएगा निशित और पर हनमान जी की महाराज की क्रपा से आपकी किस्मत स्वता ही चमकने लगेगी मिलेगा आपको नाम, पद, पैसा, शौरत, सब कुछ है तो इस सरल से सिंपल से चमतकारिक टोटके आपके जिवन के अंदर आमचूल परिवर्तन करने में सक्षम है इसमें कोई दोड़ा नहीं और स्पीच एक कॉलर हमारे साथ जोड़िंग है चुत्रा नाम है इनका विजयनगर से चुत्रा आप पंडी जी से मुखातीब हैं लेकिन साथ साथ आप समय और तारीख बताना ना भूले जैशी किष्णा जल्दी बताईए बिटा पहला जी मैं वार्टों के वार्टों के वार्टों के पूछना जाती हूं हमारे तीन साल पहले मकान मना है जो हमारा वगर का मुखे दवार ने उसके जस्त सामने सीड़ी आए तो कोई कहता है यह गलत है तो बिना तोड़ कोई उपाय बताओ देखे बिटा जो मुखे दवार के ठीक सामने अगर सीडिया आ जाती है वैसे सीडिया मुखे दवार के सामने आए तो कोई दिकत नहीं है चड़ती वी तो हमेशा शुब मानी जाती लेकिन वो इशान को नहीं होना चाहिए फिर भी उसके लिए दो बास अपड़े में फिटकरी का टुकड़ा बांद दीजेगा जितना भी सीडि का वास्तुदोश है वो स्वता ही खत्म हों जाए और अब जानते हैं आज का दव्य मंत्र दोस्वों आज का बहुत ही इंपोर्टेंट दिव्य मंत्र में आपको बताने जा रहा हूँ आपके टीवी स्कीन पे भी आ रहा है घर घर की समस्या है पेरेंट्स बहुत परिशान रहते हैं तो आप सभी की परिशानी को दूर करने के लिए एक महा दिव्य मंत्र आज में आपके लिए लेके आया हूँ लाब क्या है अगर आप अपने बच्चों के ज्यादा सोने से परिशान हैं आपको लगता हो कि एक्जाम के समय पढ़ाई करते समय आपके बच्चों को बहुत नींद आती हो उबासियां आती हो हर वक्त सोने का मन करता हो तो एक गुलाब के धूप की बत्ती और एक तेल का दिपक अपने बच्चों के कमरे में जलाईएगा वहीं बैठकर इस मंत्र का 108 बार जाप कीजिएगा मंत्र के पभाव से आपके बच्चों को कुम्ब करनी नींद से कुम्ब इस दसंबर को जन में लोगों का ये साल कैसा रहेगा ये भी हम बताते हैं आपको हमारे जिन दर्शकों का जनम दिन हैं फरस्ट इंडिया न्यूस चैनल की तरफ से उनको जनम दिन की हादिक शुपकाम नाए इश्वर आपको स्वस्त रखे दिरगायू रखे सदा पसंद रहने का आशिरवात पदान करे नया वर्ष आपके लिए नुपूल रहेगा भाग आप सभी का आज का दिन मंगल में हो शुब हो जैशी किष्णा जैमाता की तो अगर आप भी अपनी कोई समस्या का समधान चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं आप से फिर मिलेंगे खुश रहिए और अपना खयाल रखी नमस्कार